यही सवाल आपके लिए मैम, टीचर कहा हैं MCD स्कूल में? MCD स्कूल में टीचर है, टीचर जो अडोप्शन पे लिए हुएं, कॉंटेक्ट बेस पे टीचर हैं, लेकर मैंने देखा हैं कि MCD में काफी टीचर हैं, पुछ हैं, उनको भी सेलरी में टाइम पर तो जाती नहीं, सेलरी में हमेशा मिलती हैं उनको, लेकर इस पार 13,000 क्रोड रुपया हैं, जो दिल्ली सरकार की आम आदमी पार्टी ने जो निगम को देना था, वो नहीं दिया गया, उसकी वज़े से कुछ रुकावटें आई हैं, नमस्कार में इश्का आप देख रहे हैं, नेशन लाइव, MCD चुनाव को लेकर राजधानी दिल्ली में जो हवाएं हैं वो तेज हो चुकी हैं, तो वहीं हम आज आप पहुचे हैं जनकपुरी विधान सभा के पश्चमी जनकपुरी में, और पश्चमी जनकपुरी की प्रत्याशी जगदंबा चोहान जी आज हमार साथ मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि आने वाले चुनाव को वो किस तरह देख रही हैं और कितना विकास वो शेत्र का कर पाती हैं, मैम बहुत-बहुत स्वागत हैं आपका नेशन लाइव में, धन्यवाद जी आपका, नमस्कार साथ ही हो, क्या लग रहा है मैम, चुनावी हवा जो है वो दिल्ली में तेज होती जा रही है, चुनाव जो हैं करीब आ गए हैं, क्या कुछ अलग रहा है, उमीद बनी हुई है नहीं है कुछ, पूरी उमीद है जी है, मैं इस MCD भाजपाई आएगी इस बार भी, भाजपा आएगी MCD में, अच्छा आपने का भाजपा आएगी इस बार भी, पंदरा साल से भाजपा जो है, वो साशन में है, MCD में, कितना अपने आपको आप कितना नंबर देना जाएगी, काम हुआ है या नहीं हुआ है कुछ काम, बहुत काम हुए भाजपा के आने से, हम देखनें 15 साल से निगम में भाजपाई आ रहे हैं, सबसे पहले में गिनाती स्कूलों से, स्कूल जो थे विलकुल मतले सिंगल स्टोरी स्कूल थे, अपने जनकपूरी में, मैं जहां इस वार्ड में रहती हूँ, अब सारे डवल स्टोरी नए तरीके से स्कूलों के बश्ता हुई है, हमारी निगम पारसदा प्रोमिला गही जी जब थी यहां दस साल पहले, उस वक्त से सारे स्कूलों की नई नीव रखी गही थी, अब देखा जाए सारे स्कूल जो है, नई तरीके से बनने हुए, सबसे बड़ी उपलफदी तो ही है स्कूल के बच्चों को, और उसमें जब स्कूल अच्छा होता है, तो पढ़ने वाले बच्चों की संक्या भी बढ़ती है, तो उसमें बच्चे काफी बच्चे भी आ रहे हैं, मैं खुद स्कूलों से जुड़ी हूई हूँ, तो बहुत अच्छा है, की स्कूल तो बढ़ा दिये हैं, क्लासरूम तो बढ़ा दिये हैं, बच्चे तो बढ़ा दिये हैं, लेकिन टीचर काई हैं, तो यही सवाल आपके लिए मैम, टीचर कहा हैं MCD स्कूल में? MCD स्कूल में टीचर है, टीचर जो अडोप्शन पे लिए हुए, कॉंटेक्ट बेस पे टीचर हैं, लेकर मैंने देखा है कि MCD में काफी टीचर है, कुछ हैं, उनको भी सेलरी टाइम पर तो जाती नहीं है? सेलरी मेडम हमेशा मिलती हैं उनको, लेकर इस वार जो है, 13,000 क्रोड रुपेया, जो दिल्ली सरकार की आम आदमी पार्टी ने जो निगम को देना था, वो नहीं दिया गया, उसकी वज़े से कुछ रुकावटें आई हैं, फिर भी जो हमारे अधिकारी हैं, जो हमारे सीनियर लीडर है, उन्होंने अपने उससे परसनल फंड सेज़ वे, उस विवस्ता को बनाए रखा है, उनको सेलरी भी दिया है और काम भी चला रहे हैं, तो फिर किसलिए नराज चल रहे हैं, टीचर ने तो अभी भी नराज चल रहे हैं, कि उनकी सालरी टाइम प पता ही है, पूरे बल्ड पे ही, पूरी दुनिया पे जो इतना कहर वर्सा है, तो उसकी वज़से जो है, कुछ हुआ होगा, क्योंकि जा सेलरी वैसे रुकी तो है, नी, जा कुछ रुका होगा, तो उनको उसकी विवस्ता करके दी गई है, कोई भूखा नी मर रहे है, उनक पूरी जाला करता है, जा करोना काल में जमीन पर उलत्रा है, और उसने घर से रोटिया बनाके हम लोगों ने विजी है, रोटियां बनाके और राशन विवांटाय लोगों को दुवाइयां जितनी निगम से हो सकती ती तीचरों के लिए में तो स्कूल तो जानी रहते तो सब के स्कूल बन थे स्कूल में आना जाना नहीं था ओनलाइन क्लास बच्चों की लगती थी फिर भी अगर उनको केजरिवाल जी के बज़से पैसे नहीं मिलें क्योंकि तेरह जार क्रोड रुपए का फंड नहीं आया उसकी बज़से जो है लगता है कि कुछ नराज भी है टीचर क्योंकि जब हो क्योंकि शेत्र में अगर हम बात करते हैं लोगों की तो लोगों का कहना है कि वह आते नहीं है आपने का वह दक्षणी दिली नगर निगम के महापौर रह चुके हैं तो काफी अच्छा काम उन्हें करना चाहिए था पात साल के कारेकाल में लेकिन अभी जो हम जंता से जान पर रहे हैं उनका कहना है वो शकल दिखाने नहीं आएं पात साल में क्यों कहते हैं रोज उनके आई दिन जो है बड़ फेस्बुक पर आ रहे हैं में खुद उनके साथ रहती हूं मंडल के ना वह वाट्टाब और फेसबुक तरसीमित हो चुके हैं यह नहीं क्यों यह का र तो वहां पर देखते हैं आप रोड में बिलकुल गंदगी नहीं और दूसरा कुछ डिलाव ऐसे थे जो पोस इलाकों में वहां पे जो है गंदगी जैसे कई वार कुड़ा बेवस्ट जैसे करोना काल में लोग जो कर्मचारी थे कुछ लोग तो कुड़ा बीमार भी हो गए कुछ की डैथ भी हो गई जो लोग बचे थे पबलिक की सेवा में लगे थे कुड़ा वगारा उठाने वी तो डिलाव में ज्यादा थोड़ा था तो जहां पोसे लाके में जो कुड़ा बाहर आ रहा था उनको जिसकी जुरूर्त दिलाव की वहां उन्होंने लाइवरेरिया बनाई हुई है असालतपूर का एक डिलाव है उसमें भी जो कुड़ा में रोड की बार की तरफ आ रहा था एथरी का रोड़ा आते साथ में एथरी की एटू की कोठी आती है तो उस वज़से की गंदगी बार नहीं होने के क्यो गरीब बच्ची है या कोई और जिसको जरूरत है वोन बुक्स को लेकर अपनी पढ़ाई कर सके तो उन्होंने और वी काम की है यह एक तो यह विमेन काम है और दूसरा काम जो दक्षनी दिली हमारी पस्टमी दिली है यह के लिए एक एसी सव वहन जो भी एमारे अरिया में था है नहीं वह भी हमारे मेर काल में उन्होंने जाव लजी ने जो है हमारी पस्टमी दिली को बहुत बड़ा तोफा दिया है तो उसमें आर्दस वारा आर्दस लोग जैसे बैठके भी जा सकते हैं तो यह भी वस्ता आप आप खुद इस बात को मानेंगी आपके सामने पा देखो बैंच लगे थे खुद मैंने यह करवाया थे बैंचों का खाम देखो पार्क में चुवे लगए हो हर जगा बखेशु और देगों का तो इलाज है मसलें क्या कर सकती हैं लोग दाना दे रहें को मेरे एरिये में जो फार्क है ुद मैं देखती मेरे आस पास के यही बिल्कुल सेम बात लोग कह रहे हैं पांच साल से सिर्फ आसवाशन दिया जा रहा है हमेशा यही बोलते हैं हजार फोन कर लिए नहीं आए आवेदन डाल दिये नहीं आए आप यहां जितनी भी महिला हैं अभी आप चलिए भार मेरसाथ मैं आपको दिखाती हूं मैं ऐसे हो लोग मुझे ही कहने आते हैं जिन उन्हें आपको कहा है कोई अवेदन किसी ने डाला है हाँ जितना हो सकता है उतना हम लोग ने वैस्ट दी है अभी करोनकाल की बीच में तो अब जब लोग अपनी महमारी को लेकर एक दुसरे साथ ही कट हो गए थे आना जाना बं हम चाहरी है हमारे आपने अर्यम है तो पार की देख रहे बोगर करते हैं तुसके लिए और लेनी पड़ती है अपर प्रूबल लेनी पड़ती है पार्कों की सफाय के जाड़ों गैरा जो भी हम हीसा लगती रहती है ठास बच्छों को करोनकाल पे जब भच्चे हैं खेल ल क्योंकि स्कूल बन थे बच्चों के बच्चों की पढ़ाई तो बच्चों को खेल कोद के लिए सिर्फ यह जगा मिलती थी बच्चे इसमें वैडमिंटन के बच्चे इसमें किरकेट खेलते हैं घास कहां से रही कि बहुत हरा वरा था यह पार्क आप उनके जब निगम पारस भी इतना नहीं मिला और जो कर्मचारी थे वह पबलिक की सेवा में कूड़ा उठाने में लगे तो थोड़ा सा विवस्ता डगमाइक मगाई है फिर भी बैटर है लेकिन मैं आपने लगातार सिफ कोविड की बात करी यहां पर कोविड में जब हाउस टैक्स प्रॉपर्टी टैक्स बढ़ाने की बात आई तब आपने बीस बीस प्रतीशत उसको बढ़ा दिया लेकिन वो चीज जो जनता को जब चाहिए थी कि कम हो वो आपने दुग नहीं कर दी तो उसको कहां तक आप फिर सही मानेंगे क्योंकि बाकी सारी चीज़े तो कोविड काल में हुई है ज खुद अपने हम कैम्प लगवाती हैं दूर्गा माता दूर्गा मंदिर में हम एसा ही मैंने कई सालों से यह कैम्प लगवारी हूं तो उसकी एक डेट हिक्स होती है कि उस डेट से आगा अंदर अगर टैक्स भरते हैं तो उसके छूट मिलती है हमें टैक्स बरने की मैलाओ लेट नहीं भर रहे लोग भाजपा की और से क्या किया गया था कि 20 प्रतीशत टैक्स बढ़ा दिया गया आपका प्रॉपर्टी और हाउस टैक्स और अन्य टैक्स भी दो तीन उसमें और हैं वो बढ़ा दिये गए और उसके बाद सेलेक्शन जैसे जैसे नजडीक आ रहा है तो उनके पोस्टर और सारे ओडिंग्स आपके छपने लग गए हैं कि हमने घंडा दिया है तो यह राजनीती नहीं यह तो रहे हैं पुलियो की दवाइग तो उनका काम है न ना आगर पोल्यों की दवाई थी तु वह भी मुफ्त देना। मैं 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 ऐसा है यह तो फैसला जो है मीटिंगों में टहे होता है उनकी जो बोड़ी वैठती है उसमें तहे होता है उसमें इस बारे में आपको में इतना ज्याधा नहीं बता सकते हैं अच्छा आपने निगम के उस पर वापस आजाते हैं हम निगम की आपने बात करी करमच करमचारियों की तो उसमें कहा तक करमचारियों को सारे प्र mejorowned और सेफटी दि दी गई थी निगम की और से मैं निगम की और सीज सुछ था कि हर वंद्य को घर-घर धुएं पहुंचाए गई गई है अपनी यह मसीन ने जो करमचारी जो घर घर का कूड़ा उस समय भी उठा रहे थे लोकडाउन के समय भी वो थे वहाँ पर उनको कोई सेफटी प्रोवाइड नहीं कराई जाए नहीं उनको सेफटी थी उनको गलफ्स दिये थे उनको पूरा उनको बोड़ी के लिए पूरा ड्रेस दी ती किट दी गया था लेकन अब यह महामारी तो ऐसी थी यह तो हर किसी को हुई है अब आप अपरेल मिने का देख लो मेरी अपने एरिये में मेरी इस को लौनी के अंदर तेरा डैथ हो गई मेरे आसफटोस में हमें भी कोई हो था हम पूरी फैंबली को विट से हम ग्रसी थे पर यह की लगते हैं इसके लिए तो जितना हो सकता है उतनी कर यह बीजेपी सरकार ने तो काफी किया हुए अच्छा मैम यहां के जो निगम पार्षद है नरेंद्र चावला जी उनके नक्षे कदम पर आप चल रही है क्या कुछ आपको लगता है कि शेत्र में जो नहीं हुआ है जो नरेंद्र चावला जी से अभी तक जितना हमने यहां पर पश्यमी जनकपुरी में लोगों से बात करी है जाना है जो पूरा उसका निचोड़ निकला है वो यह है कि वो नरेंद्र चावला जी के काम से खुश नहीं है संतुष्ट नहीं है तो अगर आप वैसा ही काम करने वाली है तो लोग आपको वोट क्यों करेंगे नहीं ऐसा है लोग तो बहुत खूज है मैं उनके साथ हर प्रोग्राम में जाती हूं लोगोंने अभी नेक्स्ट दस-फंद्रा दिन पहले उनके राउंड चले हुए थे हर क्लोनी में में उनके साथ गई हूं लोगों ने बै सब्सक्राइब निगम करते हैं अब आपको सफाइब रखनी है पार्क में जूले तूटे ऊधूटे वे उनका ध्यान रखना है यह तो तो आपने यहां देखा जगदंबा जोहान जी का साफत और पर सिर्फ यही कहना है कि 15 साल से भाजपा जो है MCD में राच कर रही है तो इस बार भी भाजपा ही MCD में दुबारा आने वाली है और लोगों के बीच अच्छा कारे करकर अपनी एक और अच्छी पहचान बनाने वाली है कैमरा पर सिंदीक्षा के साथ मैं इश्का नेशन लाइव